ओके डियर, तो आज अपन बात करें कैसे फोटो एडिटिंग में आप एक natural shadow यानी कि realistic shadow कैसे डाल सकते हो। वेल, इस वीडियो में एक रिवॉर्ड के बारे में बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो कहीं भी स्किप मत करना। So let's get started. Well guys, मैंने यहाँ पे एक रैंडम BACKGROUND चूज करा एंड shadow बनाने के लिए एक रैंडम कोई सा भी पिक ले लेता हूँ जिसका मुझे shadow बनाना है। एंड shadow बनाने से पहले आपको ये जानना होगा कि आखिर shadow बनता कैसे है। तो जब भी shadow बनता है ना, जो shadow का एजेस पार्ट होता है वहाँ पे shadow सॉफ्ट होता है, हार्ड कभी नहीं होता है। और जो आपका सब्जेक्ट है, यहाँ पे सब्जेक्ट है हैंड, हैंड पे भी shadow का हल्का इफेक्ट आता है। तो इन सब बातों का आपको ध्यान में रखना है और उसके बाद आपको shadow क्रिएट करना है। ओके, तो आपको पता होगा कि जब भी shadow बनता है यार ब्लैक shadow होता है, तो मैंने इसी वास्ते यहाँ पर ब्लैक BACKGROUND चूज़ करा है। और ब्लैक BACKGROUND चूज़ करने के बाद अपन मैंने इसका ओपेसिटी इसलिए डाउन करा है ना ताकि मैं फुटबॉल को ईजिली देख सकूँ और जो सेंटर पॉइंट है वहाँ पे मैं फिट कर सकूँ इस ब्लैक BACKGROUND को। उसके बाद इसको अपन मूव डाउन करेंगे, तो इस वाले आइकॉन पे मैंने टैप करा और मूव डाउन करा। उसके बाद इन्वर्ट कर देना आपको। एंड रीस्टोर करते वक्त आपको ज़्यादा ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं है, रेंडमली जैसा चाहो आप ब्रश कर सकते हो यहाँ पे, यानी कि रीस्टोर कर सकते हो। लेकिन इरेज करते वक्त आपको ज़्यादा ध्यान देना, ओपेसिटी एंड हार्डनेस का साइज डिक्रीज करके आपको सॉफ्टली इरेज करना है और यहाँ पे फेडेड इफेक्ट डालना है। मैंने पहले ही बताया था shadow में एक फेडेड आता है, तो इसके लिए आपको पहले साइज जो आपने रखा है ना, बाद में उससे कम साइज रखो, फिर उससे कम साइज रखो, यानी कि पहले डार्क कलर, फिर उससे कम डार्क कलर, फिर उससे कम डार्क कलर, ऐसे रखना है, तब आप एक फेड इफेक्ट दे पाओगे shadow में और ऐसे एकदम रियल लगेगा। ओके, तो ये वाला प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं सेकंड प्रोसेस की तरफ। सेकंड प्रोसेस बिल्कुल सेम है बट थोड़ा सा चेंज है। पहले वाले प्रोसेस में क्या था, हमने ब्लैक BACKGROUND को फुटबॉल के नीचे रखा था, लेकिन इस बार ब्लैक BACKGROUND को ऊपर रखेंगे फुटबॉल के ऊपर। मैंने आपसे पहले बताया था कि जब भी आप shadow बनाते हो तो सब्जेक्ट पर भी shadow का हल्का सा इफेक्ट आता है। ओके, तो यहाँ पर मैंने shadow effect अप्लाई किया। अब इसमें फेड इफेक्ट थोड़ा सा अप्लाई करूँगा, तो उसके लिए सिंपल आपको इसका साइज़ कम करना है और इसके ऊपर आपको सॉफ्टली ब्रश करना है, तो फेड इफेक्ट अप्लाई हो जाएगा। ऐसे करके आप बहुत ही अच्छा एक natural shadow बना सकते हो अपने फोटो एडिटिंग के लिए। देखो यार, मैं सजेस्ट करूँगा जब भी आप फोटो एडिटिंग में shadow बना रहे हो ना, प्लीज़ वहाँ पे ज़्यादा टाइम दिया करो। पर्सनली अगर मेरे को भी करना होता है फोटो एडिटिंग में shadow क्रिएट करना होता है, तो मैं वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा टाइम देता हूँ, क्योंकि यार बेस्ट रिजल्ट पाने के लिए आपको बेस्ट टाइम देना पड़ता है, तभी आपको बेस्ट रिजल्ट मिल पाता है। इसी वास्ते मैंने यहाँ पे जो भी टाइम दिया ना, सब कुछ आपको दिखा रहा हूँ। इस वीडियो को मैंने कहीं भी एडिट नहीं करा, इस वीडियो का कोई भी पार्ट मैंने ट्रिम करके नहीं हटाया, ताकि आप भी सेटिस्फाइड हो। यार shadow बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है एंड आपको भी लगे कि यार इसमें टाइम देना चाहिए shadow बनाने में। कई बार क्या होता है ना कि जब मेरे जैसे क्रिएटर किसी प्रोसेस को इतना जल्दी कर देते हैं ना कि सामने वाला ऑडियंस यार चौंक जाता है, यार इतना जल्दी कैसे हो सकता है। बट ऐसा कुछ नहीं है, क्रिएटर क्या करता है उस सीन को फास्ट फॉरवर्ड कर देता है एंड कई सारे लोगों को इसका पता भी नहीं लग पाता है। सो I hope कि आपको ये सब बातें समझ आ गई होंगी। ओके, तो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने एक बात कही थी रिवॉर्ड के बारे में। तो रिवॉर्ड ये है कि यार इस वीडियो के नीचे फर्स्ट फाइव कमेंट जिसका भी आएगा ना, उसका फोटो बिल्कुल फ्री में एडिट करने वाला हूँ। एंड हाँ, इसके लिए मैं ये नहीं बोलूँगा कि पहले चैनल को सब्सक्राइब करो तभी आपका फोटो एडिट करके दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे पता है ऐसा बोलूँगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब तो कर दोगे, लेकिन जब मैं फोटो एडिट करके दूंगा ना आपका, उस टाइम चैनल को अनसब्सक्राइब कर दोगे, तो इसका कोई मतलब नहीं बनता। अगर आपको सच में कंटेंट पसंद आता है ना तभी चैनल को सब्सक्राइब करना, अदरवाइज कोई फोर्स नहीं कि आपको सब्सक्राइब करके ही जाना है। या फिर अगर आप इंटरेस्टेड हो इन सब में, अगर आपके फ्रेंड भी इंटरेस्टेड है तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर सकते हो इस चीज़ को। एनीवे, बात करते हैं प्रोसेस क्या है फोटो एडिट कराने के लिए। तो देखो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने व्हाट्सअप बिजनेस का लिंक दे रखा है, आप वहां पे टैप करके डायरेक्टली व्हाट्सअप पे पहुंच जाओगे एंड वहां पे मेरे को आप मैसेज कर सकते हो या फिर इंस्टा पे भी मैसेज कर सकते हो, जिसमें आप कंफर्टेबल हो उस पर आप मेरे को मैसेज कर सकते हो, मैं जरूर से रिप्लाई दूंगा। एंड हाँ, मुझे पता आपके दिमाग में ये चल रहा होगा यार अभी तो इतने दिनों से कहाँ गायब हो गया था, पहले तो हफ्ते में तीन चार कंटेंट डिलीवर करता था, अब सिर्फ एक कंटेंट डिलीवर कर रहा है, ऐसा क्यों कर रहा है तू? तो इसका सिंपल सा जवाब है भैया, एग्जाम। ट्वेंटी ट्वेंटी टू के फरवरी में मेरा एग्ज़ाम आने वाला है। सो अभी एग्ज़ाम पे ज़्यादा फोकस है, यूट्यूब पे बहुत कम फोकस है। अभी यूट्यूब पे ज़्यादा फोकस दूंगा तो पता है क्या होगा, एग्ज़ाम में एल लग जाएंगे अपने। सो इसी वास्ते अभी एग्ज़ाम पे फोकस है। बट मैं आपको बता दूं, मैं फुल ट्राई करूंगा कि हफ्ते में एक से दो आपको कंटेंट प्रोवाइड करूंगा, लेकिन जो कंटेंट हफ्ते में आएगा ना उसमें नॉलेज बहुत ही ज़्यादा आपको मिलने वाला है, सो उसको मिस मत करना, ओके। और जैसे ही अपना एग्ज़ाम खत्म होता है फिर से अपन तबाही तबाही कॉन्सेप्ट लेकर आने वाला है, तो यार अपना सपोर्ट ऐसे ही जारी रखना, ओके। एंड नेक्स्ट वीडियो भी बहुत ही जल्द आने वाला है एंड उसमें भी आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलने वाला है। तो जो लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को ऑल पे रख लेना ताकि उस वीडियो को आप मिस ना कर पाओ, ओके। वेल यहाँ पर अपना shadow कंप्लीट होता है एंड मैं आपको बिफोर एंड then after दिखाता हूँ ओपेसिटी डिक्रीज करके। इसका आपने देखा, इसका भी आप देख सकते हो क्या ही इफेक्ट है यार। तो अगर आप इसमें और भी ज़्यादा टाइम देते हो तो आपको मेरे से भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मैंने पहले ही बताया था, अगर आप बेस्ट टाइम देते हो तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलता है। सो अब अपन क्या करें, इसको सिंपल सेव कर लेते हैं। सेव करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है आपको, सिर्फ मैं कर लेता हूँ यार, ओके। सो I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। एंड अगर आपके फ्रेंड भी इंटरेस्टेड है फोटो एडिटिंग में तो उनको भी शेयर करना अपने फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को, ताकि वो लोग भी देख के सीख सके एक natural shadow कैसे बनाया जा सकता है। So see you soon, be happy and make everyone happy.